नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चानल राशी उपचार में दोस्तों नेमलोजी में आज हम बात करेंगे कि स्नेहा नाम की लरकियां कैसी होती है दोस्तों इसके पहले मैंने और भी नेमलोजी पे वीडियोज बनाया आप चाहे तो मेरे प्लेलिस नेमलोजी को एक बार जरूर जा कर देखेगा चली दोस्तों आज हम जानेगे कि स्नेहा नाम का मतलब और उनका स्वभाव कैसा होता है दोस्तों सबसे पहले जानिए कि स्नेहा का मतलब होता है स्ने यानि की प्यार देना नाम वाली लोग काफी positive सोच से भरे होते हैं सनेहा नाम की लर्कियों को किसी के बनाएगे नियमों पर चलना पसंद नहीं होता है ये अपने नियम खुद बनाती है इन नाम वाली लर्कियों को संगीत से काफी लगाओ होता है स्नेहा नाम की लड़किया महनत और लगन से सपल होती है यह किसमत पर निर्भर नहीं रहती है स्नेहा नाम की लड़कियों को सफलता थोरा देर से मिलती है दोस्तों स्नेहा नाम की लड़किया कुम राशी वाली होती है ये लड़किया प्रतिभावान, खुद पर नियंतरन रखने वाली और नरम दिल की होती है स्नेहा नाम वाली लड़किया काफी समझदार भी होती ये नाम की महिलाएं के स्वभाव को समझना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि ये दिखाते कुछ है और होती कुछ और है वैसे तो स्नेहा नाम की लड़किया सबके साथ अच्छी तरह ही बात करती है लेकिन दोस्त बहुती ध्यान से बनाती है स्नेहा नाम की महिलाएं जिनकी राशी कुम्ब होती है वैसे जरूरत मन के प्रती साहनुबुती यानि की दया रखती है और उनकी मदद भी करती है आईए जानते कि दोस्तों प्यार में कैसी रहती है स्नेहा नाम की लड़किया तो दोस्तों देखा गया है कि स्नेहा नाम की लड़किया अक्सर प्यार में कई बार एक से ज़ाधा पार्टनर बनाने में भी दिलचस्पी रखती हैं कहने का मतलब है कि कई बार वो प्यार किसे और से करती है और शादी किसे और से दोस्तो उस निया नाम की लड़किया काफी राइसमई और अपने आप में रहने वाली और शर्मीली होती है लेकिन प्यार में ये सवेंदन शील और जुलूनी है ये बात ये जाहिर नहीं होने देती जब कोई इनके बहुत करीब आता है तभी उसे ये बात पता चलती है ये प्यार को बहुत गंभीर मामले की तरह लेते हैं इन्हें सही वक्ती के मिलने तक का इंतजार और सब्र करने की प्रवत्ती होती ये सही लड़के मिलने का इंतजार करते हैं तब ये उनसे ये शादी करते हैं तो दोस्तों ये थी सनिया नाम की लड़किया के बारे में और भी नाम के वीडियोज मैंने बनाएं आप कृप्या मेरे नेमिलोजी प्लेलिस में जरूर जाकर देखें आपको किस नाम की लड़की या लड़के के बारे में जाना है ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताईए आज के लिए बस इतना ही देखते रहे है राश्य अपचार धन्नेवाद